आज की कक्छा में आप सबको स्वागत है आज की कक्छा में आप सबको स्वागत है आज की कक्छा में आप सबको स्वागत है आज हम लोग पढ़ेंगे सश्की विवक्ति संबंद कार्यक से संभावीते प्रश्ट में और आपको उसका जवाब देना है तो चलिए शुरू करते हम लोग अपना सबसे पहला प्रश्टे हैं आपको रिक्त अस्थानों की पूर्ती करनी है रिक्त अस्थानों की पूर्ती करें यारी खाली जबह को भरना है पहला प्रश्टे है उपरी उपरी के अर्थ में विभक्ति होती है कौन से उपरी उपरी के अर्थ में कौन से विभक्ति होती है श्रीगाल का सच्थी दुवचन रूप क्या होगा दुवचन रूप बताने है तीसरा है बुद्धी शब्दकार सच्थी एकवचन डैस होता है क्या होता है महिला शब्दका किस वचन मी में महिला ना महुगा कुवचन पूप अर्पचन है क्या होता है क्या होता है बुवचन पुवचन रूप क्या होता है है कौन सा लिंग है छट्था है असमद शब्दकार बहुबचन होगा क्या होगा असमद शब्दकार सच्ची विवद्थी नी होगा क्या आपको बताना है और अगला प्रेश्च में यूसमद यूसमद सब्दकार बहुबचन सच्ची विवद्थी विवद्थी होगा तो चलिए शुरू करते हैं हम लोग अतना प्रेश्च में सबसे बहले है उपरी उपरी के अर्थ में कौन से विवद्थी होती है उपरी उपरी के अर्थ में कौन से विवद्थी होती है आरियन, प्योस, कार्थिक पडेल, केतायन, उपरी उपरी के अर्थ में कौन से विवक्ति होती है? जवाब दीजी आप लोग, सश्थी, उपरी उपरी के अर्थ में सश्थी विवक्ति होती है, ठैंक्यो केतायन, आरियन, अगला प्रश्ण है, श्रीगाल शब्द का सश्थी द्विवचन में क्या होगा? श्रीगाल का सश्थी द्विवचन में क्या होगा? श्रीगाल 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 श्रीकाल में क्या होगा? श्रीगा लयो होगा यहां लिख देते हैं श्रीगा लयो सश्थी दुए बचन में होगा श्रीगा लयो अगला है बुद्धी सब्द का सश्थी एक बचन में होता है क्या होता है, बुद्धी सब्द का सश्थी एक बचन में होता है, सश्थी एक बचन में बुद्धी सब्द का सश्थी एक बचन में क्या होगा, जिसके बुद्धि, इकराम तो सब्द रूप हो गया। बुद्धि सब्द का सर्थी एक बुचिन में क्या होगा। यहां पे होगा बुद्ध हो। सश्ची एक बुचिन में इसके रूप होगा। प्रेक बुचिन में इसकी एक बुचिन– महिला शब्द किस वचन में है महिला शब्द किस वचन में महिला नाम होता है महिला शब्द किस वचन में महिला नाम होता है बहु वचन्मी होता है महिला नाम बहु वचन्मी अगला प्रेश्न है कस्याह कस्याह जो है किस लिंग का सब्द है कस्याह इसका लिंग बताने है कौन से लिंग में कस्याह होता है पुलिंग इस्तिलिंग नपुंसाक लिंग किम सर्वनां के किसरू किसलिंग में होता है किम सर्वनां के किस लिंग में कस्याह होता है इस्तिलिंग बरी इस्तिलिंग में होता है अगरा प्रश्ण है अस्मद सब्द सष्थी विभक्ति में होगा अस्मद सब्द का सष्थी विभक्ति दुई वचन में क्या होगा अस्मद सब्द के सष्थी विभक्ति दुई वचन में क्या होगा आश्माद सब्सक्ति के सच्छी विभेक्ति दुपिचें में क्या होगा? आवयो होगा, आवयो होगा, आवयो होगा, आवयो होगा, आवयो होगा, इसे प्रिकार से अब युश्मद सब्द का दुवचन सश्टी विभक्ति में होगा, क्या होगा? आवयो होगा, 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 आवयो ह यू वयो हूगा अब अगना प्रेशन है आपको अर्थ बताना है शब्द का अर्थ लाओसो यू कुछित बती है आपको अर्थ बताना ांपको 직्थ अपन्म नपन्म को इसाद। सबसे पहला है आधा का मतलब बताने आधा आनन देन बती येशिव प्राफ लीटे रफ फुली तहर काण ठस्य एक्छती तस्य एक्छती तस्य मान से खंडम अतीव स्वार्ण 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 क्रिष्ण और वर्ण हम इस्टा अर्थ बताएंगे तो सबसे पहली अधा का अर्थ बताएंगा अधा अधा का मतलब क्या होता है अधा अधा मतलब नहीं होता है वो अधा होता है आज नहीं होता है यह आधा है आधा का मतलब होता है नीचे आधा का मतलब नीचे होता है आनंदीन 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 का मतलब बताने हैं आनंदीसी युस्कुमार आनन्द से तिर्चा भी भक्ती, बुद्धेर यस्य, बुद्धेर यस्य का मतलब क्या होता है? आनन्द से तिर्चा भी प्रहीद में है, बुद्धेर यस्य को मतलब होता है? जिसकी बुद्धी, यस्य जिसकी और बुद्धी, जिसकी बुद्धी, प्राफुलिता है, प्राफुलिता का मतलब क्या होता है, आधियन, किसले, प्राफुलिता है, अधित्या, प्राफुलिता है, प्राफुलिता है, अधित्या, प्यूस्कुमाई, प्राफुलिता का मतलब होता है, खुश हुआ, खुश होना, प्रसन्न होना, प्राफुलित होना, कांठस्य का मतलब क्या होता है, कंठस्य, आधित्या, कितन, कंठस्य का मतलब क्या होता है, कंठस्य का मतलब क्या होता है, इच्छती, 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 इच्छती का मतलब क्या होता है, चाहता है, इच्छती का मतलब क्या होता है, अगला है प्रसनी, आपका तस्य, तस्य का मतलब क्या होता है, इच्छा से जो लोग निखने हैं गलत निखने हैं इच्छती का मतलब चाहता है लट लगा की किया है ना तस्य का मतलब बताने है तस्य तस्य का मतलब होता है उसका थतसर विनामकार सश्ची विवक्तिये पुचिन में तस्य तयोती शांग होता है तस्य का मतलब होता है उसका अब मान सिखन्डम मान सिखन्डम का मतलब क्या होता है मान सिखन्डम मान सिखन्डम मान सिखन्डम मांस का टुकड़ा अतीव का मतलब क्या होता है अतीव का मतलब क्या होता है अतीव का अतीव का मतलब होता है अधिक या बहुत अतीव सुंदराश्ती बहुत ही सुंदर है अतीज़ आ इव आपका बंजा अतीव यानि बहुत ही अधिक ही स्वराह का मतलब क्या होता है स्वराह स्वरे आ स्वराह का मतलब स्वरे अध्वा आवाज क्रिष्ट नहां क्रिष्टन का मतलब क्या होता है सागर कुमार क्रिष्टन का मतलब क्या होता है काला मैंने बुट क्रिष्टन का मतलब होता है काला और वर्ण का मतलब क्या होता है वर्ण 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 का मतलब क्या होता है वर्ण अनिकार्थी शब्दे है वर्ण जो है अनिक अर्थी शब्दे है और अब किस अर्थ में प्रियुक्त हो रहा है उसके अनुसार इसका अर्थ निकलता है वर्ण का मतलब रंग होता है वर्ण का मतलब अप्चर होता है और वर्ण का मतलब जाती भी होता है तो अब जिस अर्थ में उची थो इसका अर्थ लगाया जा सकता है यहां पर वर्ड इस चेप्रेर में वर्ड जो है रंग के अर्थ में है लेकिन वर्ड इस सब्द का प्रयोग अक्षर के लिए भी किया जाता है जाती के लिए भी किया जाता है अब अगला प्रेशने है हम लोगों का मैं अब बाके प्रेशने को like, लोगों मैं आपर्चा हम बाके मोपों का स्थार, कि अब बादाने है। अग्ला प्रश्ट में है कि मंदिला ना इताशाम अध्या पकस्या तुलाना कासाम मित्रश्य और श्री गाले आपको लिंग बिभक्ति और वचन बताना है मंदिला नाम का मंदिला नाम कौंसा लिंग है कौंसी बिभक्ति है कौंसा वचन है किते है किते हैं नाम कौंसा लिंग और सश्थि विभक्ति और बहु बचन अधित्या सही है नाम कौंसा लिंग होगा। सश्थि विभक्ति होगी और बहु बचन होगा। मिल्कुल सही जवाब है। अगला प्रेस्ट है इता साम। इता साम का लिंग विभक्ति और बचन बताएं। प्यूसे। केतायं। अधित्यार कुमार। इता साम का क्या होगा। सश्थि विभक्ति, इस्तिलिंग और बहु बचन है। इस्तिलिंग शब्द है इता साम। और सश्थि विभक्ति और बहु बचन है। अध्यापकर्ष्य। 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 और झाहन प्यूसे। पुलिंग सश्थी विभक्ति और एक बचन बेरी बुलिंग है सश्थी विभक्ति है और एक बचन है अध्यापकस्य तुलाना तुलाना कौन सालिंग है तुला तुला शब्द पहले लिंग बताओ तुला कौन सा लिंग है तुला शब्द सा लिंग साथ है तुला नाम अब इसका लिंग और बचन क्या होगा आर्यान नपुल्सक लिंग निया, तुला सब दिस्ति लिंग निया के तैंग तुलाना विभट्तियो और बचन बताओ इस्तिली बहु बचन, सश्थी विभक्ति, ठैंक यू सश्थी विभक्ति और बहु बचन अगला शद्य है कासाम कासाम शद्य कौन सा लिंग है, कौन से विभक्ति, कौन सा बचन है काशाम काशाम सब्द का बताओ कौन सा लिंग है इस्तिली बहु बचन, सश्थी विभक्ति बहु बचन, ठैंक यू काशाम सा लिंग है अधित्या मित्र से पुलिंग है मित्रम सब्द है, मित्रम, नपुन सा लिंग है, तृत्या विभक्ति से रूप पुलिंग की तरह चलता है, तो तुम को लिंग बताना होगा तो तुम यह नपुन सा लिंग कहोगी क्योंकि मित्र सब्द का प्रयोग स्ट्रिंग और पुलिंग दोनों के लिए होता है और सच्ची विभक्तिया और यह पुचिन है अगना है श्रीगाले है, श्रीगाले है सब्द का प्रयोग, किस लिंग, किस विभक्ति, किस पुचिन में होता है श्रीगाले है श्रीगाले है पुलिंग है, ठेंक्यू और सच्ची विभक्ति है पुलिंग और तृच्चा भी भक्ति है और बहु बचन्यू अगला प्रश्चन है आपका अगला प्रश्चन है किस विभक्ति है पुलिंग किस पुलिंग है अगला प्रश्चन है अगला आपको अश्मद सब्द का सश्थी एक वचन रूप लिखना एक वचन में युश्मद का सश्थी बहु बचन एतन पुलिंग सश्थी दोई बचन एक वचन एक वचन के वचन एक वचन में तत्ति इस्त्रिलिंग सश्थी बहु बचाएं। किम पुलिंग सश्थी दुई बचाएं। आपको रूप बताना है। अस्मद सद्कार सश्थी विभक्ति के एक वचन में क्या होगा। बहुत अच्छा लगा। आप लोग जो इस्टीकर भेज रहे हैं। लेकिन प्रीज पढ़ते समय थोड़ा सिरियस ही रहिए। और पढ़ाई पर फोकस करिए। प्राई पर फोकस करिए प्यूस। हाए है ьогоVIS क्यत्स क्यम्ह क्यत्स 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 झाल झाल आश्माद सब्दका सच्की विभक्ती एक वचन मी क्या होगा? आवयो होगा, आवयो, सही जवाद, आवयो हो. एक वचन मी मम होगा, मम. आश्माद सब्दका सच्थी एक वचन मी मम होगा. और युश्माद सब्दका सच्थी वचन मी क्या होगा? युश्माद सब्दका सच्थी एक वचन मी युश्माद सब्दका सच्थी एक वचन मी क्या होगा? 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 तयो होगा यहां पे, यह तयो होगा यह तयो होगा यह तयो होगा अब तर्थ इस्तुलिंग सश्ची विभक्ती बहुबचन में तर्थ इस्तुलिंग सश्ची विभक्ती बहुबचन में क्या होगा तर्थ इस्तुलिंग सश्ची विभक्ती बहुबचन यहां पर आपका होगा ताशाम ताशाम होगा और कियम सब्द का पुलिंग सश्ची विभक्ती बहुबचन में क्या होगा क्यम सब्द का सश्ची विभक्ती बहुबचन में होगा कयो इस तरह से आज हम लोगों ने संबंध कारव सश्ची विभक्ती से आपका टेस्ट लिया अब अगले दे यानि नेक्ट दिन जब आपका क्लास होगा तो हम पंच में विभक्ती से चैप्टर से और अभ्यास से आपका टेस्ट लेंगे तो आप लोग तयार रखिएगा चैप्टर टेन पंच में विभक्ती अपानान का रख और आपका जो टेस्ट होगा वो बुक के अंदर से, चप्टर से, अभ्यास से और इधर जो शब्द रूप सर्वन नाम रूप दिये हुए हैं, उन सब्वों से होगा। अब मैं आपका अटेंडेंस ले रही हूँ। आकाशराच, अमन, अनुराच, आरियन, अविनाश, आयुष, आयुषकुमार, आयुषराच, गुलसन, प्यूसिंग, रशांतराच, सुजन, ख्षनी, सूरच, उप्लक्ष, विकास, सहंसासिंग, आदर्श, रिशोराच, कार्थिक पटेंड, केतन, आदित्या सिनह, आदित्या सिंग, अन्सु, आदित्याराच, आदित्याराच फर्स्ट, सुधान्सु पटेंड, उमंग, यसराच, शुजन, आकाश कुमार, आमार, रिशी केस, उपेर, प्रिया कुमारी, आदित्याराच, आशुतोस, प्यूस कुमार, रिशो कुमार, अमन कुमार और अमित्पटेंड, तो इस तरह आपका आज का अटेंडेंस रहा, अब हम लोग नेक्ट दिन जब आपका क्लास होगा, तो आप चैप्टर फाइब, चैप्टर ये अपरान कारत, पंचमी भक्ति, दिभाईच करके आईएगा, बाई!